नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए एपिसोड में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप भी Cross Legs करके बैठते हैं तो मैं आप सबसे कहूंगा कि आप हो जाएं सावधान। जी हाँ दोस्तों दोस्तों बहुत से लोग हैं जिनको आपने बैठते समय टांगों को क्रॉस करते देखा होगा, या यूं कहें कि उन्हें Cross Legs करके बैठना ज़्यादा आरामदायक लगता है। क्या आपने कभी सोचा है कि लगातार एक ही मुद्रा में बैठे रहने से आपकी सेहत पर कैसा असर पड़ता है? अगर नहीं तो जान लें, एक टांग को दूसरी टांग पर ज़्यादा समय तक रखकर बैठने से आपकी नेचुरल बॉडी शेप बिगड़ सकती है। आइए जानते हैं टांग पर टांग चढ़ाकर बैठने से शरीर को कौन-कौन से नुकसान पहुंचते हैं। पहला, हार्ट पर असर। जी हाँ दोस्तों, जब आप पैरों के क्रॉस करके बैठते हैं तो पैरों की जो नर्व्स होती हैं, यानी जिसे हम कहते हैं नसें, वो दब जाती हैं। ऐसे में ब्लड का सर्कुलेशन पैरों की तरफ ना जाकर हार्ट की ओर वापस आने लगता है, जो आपके हार्ट के लिए बहुत नुकसानदायक हो सकता है। दूसरा, कमर दर्द। लगातार टांगों को क्रॉस करके बैठने से शरीर अपने नेचुरल शेप में नहीं रहता, जिससे कमर में दर्द रहने लगता है और आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होने लगती है। तीसरा, पेल्विक बोन पर असर। ज़्यादा समय तक टांगों को क्रॉस करके बैठने से पेल्विक बोन में दर्द और अकड़न की समस्या रहने लगती है। इसीलिए बेहतर है कि आप अपनी टांगों को क्रॉस करके बैठने की आदत को सुधार लें। चौथा, स्पाइडर वेन्स पर असर। दोस्तों, पैरों को क्रॉस करके बैठने से पैरों में मौजूद स्पाइडर वेन्स में खून इकट्ठा होने लगता है, जिनसे दर्द, सूजन की भयानक समस्या होने लगती है और आपको बहुत ही कष्ट होता है। पांचवा, नसों को नुकसान। दोस्तों, लंबे समय तक एक ही स्थिति या टांगों को क्रॉस करके बैठने से नसों पर जोर पड़ता है, जिससे वह धीरे-धीरे ब्लॉक होने लगती हैं और कुछ समय बाद आपको बेतहाशा दर्द भी देती है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आज से ही आप अपनी Cross Legs करने की जो आदत है आप उसमें सुधार लाएंगे और एक सुखी जीवन और एक स्वस्थ जीवन की ओर अग्रसर होंगे।
दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे कमेंट के माध्यम से हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें। इसे अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो से भरपूर फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, हम जल्द मिलेंगे अपनी अगली वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.